हेलो एवरीवन आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने क्लास नाइन्थ का चैप्टर फ़र्स्ट की लास्ट एक्सरसाइज 1.6 उसके क्वेश्चंस और एग्जांपल्स तो अब तक जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें। और अब इसके बाद नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर टू बिल्कुल स्टार्टिंग से, और उसकी एक्सरसाइज एनसीईआरटी सॉल्यूशंस करेंगे प्रॉपर क्वेश्चन बाय क्वेश्चन तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी एक्सरसाइज 1.6 का एग्जाम्पल एक ही एग्जाम्पल है उसमें सिंप्लीफाई करने का, वही स्टार्ट कर सिंप्लीफाई क्वेश्चन वन में क्या है? देखो टू की power two by three a और टू की पावर वन बाई थ्री हमने अभी किए थे लॉज उसमें क्या था? ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन अगर सेम है तो क्या होगा? ए की पावर एम प्लस एन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा? टू ए हो गया। ठीक है? उसमें क्या करेंगे? Two by three plus one by three तो ये क्या हो जाएगा? टू की पावर एलसीएम आएगा थ्री और two plus one which is equal to two की power three by three which is equal to two की power one which is equal to two तो आंसर क्या आ गया हमारे पास? टू बस ऐसे ही सिंप्लीफाई करना है। अब नेक्स्ट क्या है? थ्री की पावर वन बाय फाइव की पावर फोर है यहाँ पे, ठीक है? तो इसको क्या करना है? देखो ए की पावर एम की पावर एन हो तो क्या होता है? ए की पावर एम इंटू एन ठीक है? तो उसको क्या करेंगे? थ्री की power one by five into four three की power one by five into four ये क्या हो जाएगा? थ्री की पावर एलसीएम न्यूमरेटर से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर तो फोर बाय फाइव बस, आगे हम इसको सिंप्लीफाई नहीं कर सकते, ये हमारा आ गया। अब चलते हैं कोई एग्जाम्पल के पार्ट थ्री पे। पार्ट थ्री क्या दे रखा है? ए की power one by five seven की पावर वन बाय थ्री तो इसको क्या करेंगे? देखो, इसमें होता है ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन तो ये हो जाएगा ए की पावर एम माइनस एन ठीक है? तो ए की पावर एम माइनस एन करेंगे तो क्या होगा? यहाँ ए सेवन है m one by five n one by three तो ये हो जाएगा सेवन की power one by five minus one by three which is equal to LCM लेंगे फिफ्टीन यहाँ क्या जाएगा? फाइव से डिवाइड करने पे three minus five which is equal to seven की power minus two by fifteen ठीक है? इसको ऐसे ही रखेंगे। अब नेक्स्ट क्या आ गया हमारे पास? फोर्थ पार्ट में क्या है? थर्टीन की पावर वन बाय फाइव और सेवनटीन की पावर वन बाय फाइव अब अगर ये हो ए की पावर एम इंटू बी की पावर एम तो क्या होता था? ए बी की पावर एम यानी कि ए मल्टीप्लाई बी की पावर एम तो वही इसमें लगाएँगे। तो ये थर्टीन इंटू सेवनटीन आ जाएगा और उसकी पावर वन बाय फाइव तो थर्टीन इंटू सेवनटीन कितना होता है? टू टू वन की पावर वन बाय फाइव बस ये हमारा क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट क्या है हमारे पास? फाइंड करने हैं हमको इनके सॉल्यूशंस ठीक है? तो इनकी वैल्यू फाइंड करनी है, देखो। 64 की पावर वन बाय टू है। 64 की पावर वन बाय टू तो 64 को क्या लिख सकते हैं? टू की फॉर्म में। तो टू की पावर सिक्स पावर वन बाय टू। अब ये क्या हो गया? ए की पावर एम, ये क्या हो गया? ए की पावर एम की पावर एन, वो होता है ए की पावर एम इंटू एन, तो ये हो गया टू की power six into one by two, ठीक है। तो टू से कैंसिल होकर थ्री हो जाएगा, थ्री इंटू वन थ्री, यानी कि टू की पावर थ्री, और टू की पावर थ्री होता है eight, two into two into two, two two जा फोर, फोर टू जा एट। ये हो गया पार्ट वन। पार्ट टू पे चलते हैं। पार्ट टू क्या है? थर्टी टू की पावर वन बाय फाइव, तो थर्टी टू को लिख सकते हैं टू की पावर फाइव और इसकी पावर वन बाय फाइव, वो वही हो गया ए की पावर एम की पावर एन, वो होता है ए की पावर एम इंटू एन, तो टू की power five into one by five, five से फाइव कैंसिल, टू की पावर वन यानी कि टू, ठीक है। अब चलते हैं पार्ट थ्री पे। पार्ट थ्री क्या है? वन टू फाइव यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाय थ्री, इसको लिख सकते हैं फाइव की पावर थ्री की पावर वन बाय थ्री, यानी कि क्या हो गया, वही जो पीछे वाला फॉर्मूला था, तो फाइव की power three into one by three करेंगे, थ्री से थ्री कैंसिल, यानी कि फाइव की power one which is equal to five, ठीक है। ये था हमारा question number first for exercise one point six. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, वही करना है सोल्व बस। तो इसमें क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन नाइन की power three by two, nine की पावर थ्री बाई टू को क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर टू की पावर थ्री बाई टू। अब ए की पावर एम की power n is equal to A की पावर एम इंटू एन, तो वही कर दो, थ्री की पावर टू इंटू थ्री की बाई टू, टू से टू कैंसिल, थ्री की पावर थ्री रह गया, ठीक है। थ्री की पावर थ्री कितना होगा, थ्री की पावर थ्री होगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन। ये आ गया हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन का, सेकंड क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट का आंसर। अब चलते हैं पार्ट सेकंड पे। पार्ट सेकंड क्या होगा हमारे पास, देखो इसको three into three into three, ठीक है, ध्यान से करना ये। अब आएगा थर्टी टू की पावर टू बाय फाइव, तो थर्टी टू को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर फाइव जो ऊपर पड़ा था अभी, तो इसको क्या लिखेंगे की पावर टू बाय फाइव, तो यही पीछे वाला फॉर्मूला लग गया, तो टू की power five into two by five, five से फाइव कैंसिल, टू की पावर टू बच गया which is equal to two into two which is equal to four, ठीक है। अब लास्ट पार्ट है हमारा, उस पे, उसके बाद फोर्थ पार्ट आएगा। तो थर्ड पार्ट में क्या है, सिक्सटीन की पावर थ्री बाय फोर, तो सिक्सटीन को लिख सकते हैं हम टू की पावर फोर की थ्री बाय फोर, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, वही फॉर्मूला लगा देंगे, टू की power four into three by four, four से four cancel, which is equal to two की power three, two into two into two which is equal to eight, ठीक है। बस सिंपल एक्सरसाइज है, सबसे आसान एक्सरसाइज इस चैप्टर में यही है।
अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट, वो क्या है?
ठीक है पे फोर।
125 की power minus one by three. ध्यान रखना आपकी पावर पावर किसमें है? माइनस में, तो दिक्कत लेने की कोई बात नहीं है, इसको वही लिखेंगे फाइव की पावर थ्री की power minus one by three, ठीक है। उसके बाद वही फॉर्मूला लगाएँगे ए की पावर एम की पावर एन वाला, ए की पावर एम इंटू एन, ये हो गया फाइव की power three into minus one by three, three से थ्री कैंसिल, ठीक है। तो इसको क्या लिख देंगे? फाइव की पावर माइनस वन। अब माइनस पावर होगी तो इसका मतलब पॉजिटिव बनाने के लिए जो नंबर है उसको डिनोमिनेटर में ले जाओ वन बाय फाइव, ठीक है। इसका मतलब पावर ये हो गई प्लस की, ठीक है। फाइव की पावर प्लस वन आ गई, डिनोमिनेटर में ले जाएँगे तो ये आंसर क्या है हमारे पास? One by five is our answer, ठीक है। अब नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, वो है सिंप्लीफाई करना है जस्ट, जहाँ तक पावर हम कम कर सकते हैं या सोल्व जहाँ तक हो सकता है वहाँ तक सोल्व करेंगे, जैसे एग्जाम्पल में किया था। तो फर्स्ट क्या है हमारे पास, टू की power three by two into two की पावर वन बाय फाइव, तो वही लगाएँगे, टू की power two by three multiply one by five, ठीक है। ये सॉरी प्लस टू की power two by three plus one by five, ये होता है ना ए की पावर एम की इंटू ए की power n which is equal to A की पावर एम प्लस एन, तो यहाँ प्लस आ जाएगा, तो एलसीएम आएगा फिफ्टीन, टू फिफ्टीन एलसीएम, थ्री से डिवाइड होगा फाइव, फाइव टू जा टेन प्लस थ्री, तो क्या आ गया टू की पावर थर्टीन बाय फिफ्टीन, यहीं तक आंसर आएगा, इससे आगे सोल्व नहीं कर सकते, ठीक है। अब क्या आ गया नेक्स्ट, वन बाय थ्री की पावर थ्री होल की पावर सेवन, ठीक है। तो पहले इसको क्या लिख सकते हैं, वन बाय थ्री की पावर थ्री को इसको लिख सकते हैं, या तो देखो अब दो तरीके हैं इसको करने के, या तो इसके पावर को ऊपर ले जाओ, ठीक है, सिंगल नंबर में बन जाएगा और फिर मल्टीप्लाई कर दो, जैसे कि देखो दोनों तरीके करवा देते हैं। देखो या तो इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर माइनस थ्री की पावर सेवन, ठीक है, तो ए की पावर एम इंटू एन क्या हो गया, ए की power m into n minus three into seven which is equal to minus three की power minus twenty one, positive बनाने के लिए थ्री की power sorry one by three की पावर ट्वेंटी वन, ठीक है। या तो ये करें या फिर क्या करेंगे, न्यूमरेटर की अलग से पावर लिख लो, अल्टरनेट, न्यूमरेटर के पावर क्या लिखेंगे वन बाय सेवन और डिनोमिनेटर की अलग से थ्री की पावर और वन की पावर सेवन, कुछ भी हो वन की पावर वन ही आएगा और थ्री थ्री इंटू सेवन हो जाएगा, तो वन बाय थ्री की पावर ट्वेंटी वन, ये भी कर सकते हैं, ठीक है। ये था हमारा पार्ट सेकंड। अब चलते हैं ला थर्ड पार्ट पे, जो क्या है क्वेश्चन थर्ड का थर्ड पार्ट, ए की power m divided by a की पावर एन ए है इलेवन एम है वन बाय टू एन है वन बाय फोर तो क्या हो जाएगा? ए की पावर एम माइनस एन तो क्या हो गया? इलेवन की power one by two minus one by four LCM आया कितना? फोर तो इलेवन की फोर एलसीएम वहाँ डिवाइड में जाएगा two two into one two minus one which is equal to eleven की पावर वन बाय फोर ये आ गया हमारे पास आंसर ठीक है? अब लास्ट पार्ट है इसका, वो करते हैं। वो क्या है? सेवन की power one by two into eight की पावर वन बाय थ्री तो इसको क्या करेंगे? देखो सेवन और एट अलग अलग है और पावर सेम है तो पावर वही रहेगी और बीच वाले नंबर ये मल्टीप्लाई हो जाएँगे। ए की पावर एम इंटू बी की पावर एम क्या होता है? ए इंटू बी की पावर एम तो सेवन इंटू एट की पावर वन बाय टू यानी कि फिफ्टी सिक्स की पावर वन बाय टू ये हो गया हमारे पास आंसर। तो ये थी हमारी एक्सरसाइज 1.6 अब नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे अपना सेकंड चैप्टर पॉलिनोमियल्स यानी कि बहुपद, ठीक है? तो अगर आपको मेरा वीडियोज अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। So thank you for today and wait for next video.